फिरोजबाद में सरफक्ष। पकवाडे का समापन बीजेपिनेता राकेश शंकवार और परिवहन विभाग दिकारियों ने यादायात नियमों के पालन पर जोर दिया। लोगों को किया जाग रूख सरक्षा पकवाड़े के समापन पर यादायाद नियमों के पालन का महातु बताया, 2 अक्टूबर से 16 अक्टूबर तक चले इस पकवाड़े में लोगों को सरक पर सुरक्षित रहने और नियमों का पालन करने के लिए जाग रूख किया गया, ये पर अन्यदिकारी और कर्मचारी भी उपस्तित थे जिन्हों ने सुरक्षा के प्रती लोगों को जागरूप करने में योगदान दिया पक्षवाड़े के दौरान विबिन कायक्रमों के माध्यम थे लोगों को सड़क पर सुरक्षित रहने की जानकारी दिले पक्षवाड़ा का आज समापन दिवस है तो अक्टुवर से 16 अक्टुवर तक यह समापन प्रवाड़ा मनाया गया है इसमें आज एक संगोष्टी हुई है जिसमें वह सारे लोग नागरिक लोग पस्तक हो गए हैं तो सभी को बताया गया है किस तरीके से हमें टीवीलर चला करते हैं यह हमारे और रॉंग साइड हम लोग मैं सारी चीजिए जो परवन वाग के नियम है लोगों ने बड़ा साथ की साथ उनको बिरंट करने का काम किया और अपने बच्चों को भी बताने का काम करें जरूर आएगा जरूर जरूर आएगा पढ़ाने पढ़ते हैं फिसे बाब करने में बच्चे भी जो स्कूल की बच्चे में आएगा रियास यह कि आगया और वालब करने हैं अ चैनल पर हैँ किसी देखने वागों समय से उन्हें रेंटें में और शिट्रेंट परयोग करें मैं इनना से अगाडी ने प्राद तो अपने हाथ के इसारे से दूसरे आने वाले वाहन सब्चाल हों को इस विशन डूप से सरकेतें जिससे दूरगटनाओं में बचावों बीच में इस जिले में काफी जो है दूरगटनाओं का अकड़े बड़ा तरूपा दियाम साथ के दोड़ा एने चाई को पत्र लिखा गया और उसमें वेरी टेडिंग कराई जा रही है जिससे रोड़ क्र पखें अजिग रूंपे भारे में भी बता जा रहां है जगे जग जी स्कूलों में छालेजों में मुष्टी कराई जा रही है और बताया जा रहा है एक है आप है सिभ परक सर्चा को करें और करेंगे तो हमारी दुर्गटनाई बचेंगी दुर्गटनाई बचेंगी तो परवार के जो लोग हैं तो हताहत हो रहे हैं वो जो है उनसे पचाए लिए ठीम